आल इंडिया मजलिस ए इतहादुल मुस्लिमन की राश्चिय धक्ष अस्तुदिन ओवेसी ने AIMIM पर लगने वाले वोट काटने के आरोप पर तीखे प्रतिकरिया व्यक्त की है उन्होंने कहा है कि कोई हमारे सामने मंच पर आए और बताए कि हम कैसे वोट काटते हैं और इसी ने कहा कि तरकों के साथ बात करने के लिए उनके सामने कोई पांच मिनट नहीं बैट सकता है आपको बदा दें सिर्सी में कारे करता सम्मेलन को संबोधित करते हुए उन्होंने ये सब कहा था उन्होंने कहा है कि सपा और बस्पा ने लोकसभा का चुनाव मिलकर लड़ा तो क्या रिजल्ट मिला इनी तलों के मद्दाताओं ने भाजपा को वोट दिया तब भाजपा की सरकार बनी अखलेश श्यादव को हिंदू वोट नहीं मिला इसलिए उसके सरकार नहीं बनी लेकिन ये बात कोई नहीं कहता ओवेसी ने आगे कहा कि हम से पूछा जाता है कि अतीक हमत को पार्टी में क्यों लिया गया है वह तो भाव बली है सवाल या अंदाज में बोलें कि कौन सा दल ऐसा है जिसमें ऐसा नेता नहीं है जिनके खिलाव केस दर्ज नहीं है मुखे मंत्री योगी आदितिनात पर निसाना साथ तेवे और इसी ने कहा कि उन्होंने अपनों के केस वापस कराए मुझफण अगर दंगे के सत्तर केस वापस कराएं दूसरी और इस आशन में मुस्लिम को बाहु बली और गैंक्स्टर के नाम पर पैर में गोली मारी जा रही है उन्होंने मुझफण नगर दंगे के साथ संभल में नागरिक्ता संसोधन कानून के विरोध में हुए बवाल के दौरान मारे गए दो यूवों को काभी जिक्र किया शायर राहत इंदोरी के कई शेर पढ़ती हुए उन्होंने कहा कि उनकी पार्टी के सिम अजब के खलाफ नहीं है उन्होंने आने वाले विधान सभा चुनाव में अपनी पार्टी के मुधवारों को चुनाव जिताने का अहवन किया है सम्मेलन के दुरान मंच पर हाजी महमद इम्रान, मुशीर खान तरीन, शहजादा खान, आतिर हुसेन आदी मौझूद रहे